Hello friends, welcome back to my channel tips and tricks by Amita. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक यम्मी सी डिश, pinwheel समोसे, या फिर आप इसको आलू बाखेरवाड़ी भी कह सकते हैं। दोस्तों, ये बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में इसका टेस्ट बिल्कुल समोसे की तरह है। अगर आपको समोसे खाने का मन है और कुछ अलग टेस्ट ट्राई करना है तो आप इन्हें बहुत ही ईजी तरीके से बना सकते हैं। बनने में भी बहुत आसान है और खाने में तो बहुत ही अच्छा है। अगर कोई भी मेहमान आता है तो हम उसके लिए क्विकली ये डिश बना सकते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी मैदा ले रखा है। अब इस मैदे में मैं हाफ़ टी स्पून सॉल्ट डालूँगी। अब मैं यहाँ पे आधा ही चम्मच शुगर भी इसमें डालूँगी और अजवाइन को डालूँगी। अजवाइन डालने के बाद मैं यहाँ पे दो बड़े चम्मच ऑयल डालूँगी। आप इसमें रिफाइंड घी ले सकते हैं। ये मोइन के लिए होगा, जिससे कि हमारी जो ये बाखेरवाड़ी है वो कुरकुरी और क्रिस्पी बनेंगी, जो बिल्कुल समोसे की तरह टेस्टी बनेंगी। अब हम इसको अच्छे से मिला लेते हैं। पहले इसको हाथों से मिलाने के बाद थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से गूँथ लेंगे। दोस्तों, यहाँ पे पानी को थोड़ा थोड़ा डालना है, ज़्यादा डालेंगे तो ये आटा बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के हमें इसका एक नॉर्मल सा डो बना लेना है। डो बना के हम इसे ट्वेंटी मिनट्स के लिए रेस्ट होने के लिए रख देंगे। तब तक हम इसकी फिलिंग तैयार कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे बॉयल पोटैटो ले रखा है। अब मैं इसमें डालूँगी सॉल्ट और अब मैं डालूँगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। दोस्तों, अगर आप बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाना चाहते हैं तो आप इसमें गरम मसाले की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। थोड़ा सा आमचूर पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और कटा हुआ हरा धनिया, इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर हम थोड़ा सा अदरक भी डाल देते हैं क्रश किया हुआ, और अच्छे से इसको मिला के इसकी फिलिंग को तैयार कर लेते हैं। दोस्तों, अगर आपकी फिलिंग का टेस्ट थोड़ा सा और चेंज करना चाहते हैं तो आप उसमें मसाले अपने अकॉर्डिंग डाल लीजिए। यहाँ पर ट्वेंटी मिनट्स हो चुके हैं। आटे को मैंने थोड़ा सा और गूँथ लिया है। अगर आटा आपका थोड़ा सा गीला लगता है तो आप हाथ में डस्ट करके उसको और थोड़ा सा गूँथ सकते हैं। इसे हमें थर्टी सेकेंड तक तो गूँथना ही है। फिर उसका एक पार्ट लेकर हम उसकी लोई सी बना लेते हैं और उसे डस्ट की हेल्प से अच्छा सा बेल लेते हैं। हम यहाँ पे मैदे की डस्टिंग करेंगे, उसी मैदे की डस्टिंग से हम इसे अच्छा सा बेल लेंगे। और जो हम इसे बेलेंगे वो बहुत ही ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए और बहुत ही पतला नहीं होना चाहिए। हमारी पूड़ी बराबर से बेलनी चाहिए। अगर आपको डस्ट की और भी ज़रूरत लगती है तो आप उसे डस्टिंग करके अच्छे से बेल लें। इस रोटी को बहुत ज़्यादा मोटा मत बेलिएगा, वरना टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। ये देखिए, इसको मैंने बराबर से बेल लिया है चारों तरफ से। अब मैं इसमें इस फिलिंग को स्प्रेड करती हूँ। अच्छे से पूरी रोटी पे आप इस आलू की फिलिंग को स्प्रेड कर लीजिए।
चारों तरफ से। और स्प्रेड करने के बाद मैं इसे एक तरफ से उठा के रोल करती जाऊंगी। एक साइड से धीरे से उठा के हम इसे रोल करेंगे। रोल हमें हल्के हाथों से दबा कर करना है, बहुत ज़्यादा लूज़ रोल नहीं बनाना है। हल्के हाथों से उसे दबा के बराबर से हम उसको रोल बना लेंगे और रोल बना के हम इतना सा छोड़ देंगे। यहाँ पर मैंने मैदा रखा है दो चम्मच, थोड़ा सा पानी डाल के मैं यहाँ पे मैदे का घोल बनाऊँगी। मैदे का घोल पतला सा बनाऊँगी, इसमें कोई भी लम्स नहीं होना चाहिए। ये घोल भी पतला सा ही होना चाहिए। और ये घोल बनाने के बाद अब मैं इसके साइड में इस घोल को लगा दूँगी, जिससे कि ये हमारा जो रोल बना रही हूँ ये अच्छे से चिपक जाए और हमारा आलू बाहर ना आए। इसको लगाने के बाद हम इसे हल्के हाथों से ऐसे रोल कर लेंगे। रोल करने के बाद इसके साइड्स को हम दबा देंगे। इसके साइड जो ओपन है उसको हल्के हाथों से दबा देंगे। ऐसे ही हमें दूसरे साइड पे भी करना है और इसे अच्छे से दबा देना है। दबाने के बाद यहाँ पर मैं एक नाइफ़ से इसमें मार्क पहले लगा लेती हूँ। यहाँ पे मैं मार्क लगा लूँगी और मार्क लगाने के बाद मैं इन्हें हल्के हाथों से कट कर लूँगी। कट करके मैं इनके पीसेस तैयार कर लूँगी। इनको हल्के से कट कर लीजिए। आपको इनके जो पीस है वो इक्वल लेकर बनाने हैं। जब हम कट करेंगे तो हमारा जो pinwheel samosa है वो कुछ इस तरह का लगेगा। उसको हल्के हाथों से हम फ्लैट कर लेंगे। इसको फ्लैट करने के लिए बहुत ही हल्के हाथों का यूज़ करिएगा। और फ्लैट करने के बाद हम इन्हें एक प्लेट में रख लेते हैं। यहाँ पर वो जो मैंने एक पतला सा मैदे का घोल बनाया था उसमें कोई लम्स नहीं है और ये बहुत ही थिक है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई पे तेल गरम होने के लिए रख दिया है और एक एक भाकरवाड़ी लेके उसी घोल में डिप करके, हल्के से डिप करके हम फ्राई होने के लिए कढ़ाई में डाल देंगे। यहाँ आप देख सकते हैं कि जो मेरा घोल है वो कितना पतला है, बहुत ही ज़्यादा आप वाटरी मत बनाइएगा और इसे मतलब बहुत ज़्यादा गाढ़ा करने की भी ज़रूरत नहीं है, हमें हल्का सा बनाना है और उसमें वन टाइम डिप करके हमें इसे फ्राई होने के लिए डाल देना है। इसी तरह हम अपनी सारी भाकरवाड़ियों को उसमें डाल देंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक हम इन्हें अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर वन साइड में हमारी थोड़ी सी भुज गई थी, अच्छे से फ्राई हो गई थी, तो मैंने उसे टर्न करना अब शुरू कर दिया है। जब वन साइड अच्छे से फ्राई हो जाएगी तब हम इसे धीरे से टर्न कर देंगे।
आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पीछे से जो हमारी भाकरवाड़ी है उनमें ब्राउन कलर आना शुरू हो गया है और अब अच्छे से कलर भी आ चुका है और ये अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इन्हें एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे। दोस्तों, यहाँ पे आप देख रहे हैं इन्हें बहुत ज़्यादा ब्राउन मत करिएगा वरना इनका टेस्ट चेंज हो जाएगा। और ये देखने में भी कितनी अच्छी लग रही हैं। यहाँ पर हमारी सारी भाकरवाड़ी बनकर तैयार हो गई हैं। आप चाहें तो इसे टमाटर की चटनी, चिली सॉस, टमाटर सॉस किसी के साथ भी लेना पसंद करें और एक बार मेरी इस तरीके से बनाना ज़रूर चाहें। आई होप आप सबको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। अगर आपको ये पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस रेसिपी को तो लाइक करना बनता है। Thank you for.